नमस्कार सभी हमारे मित्रों का स्वागत। इसी के साथ साथ हमारे जो वाणिज्य संकाय के विद्यार्थी हैं, उनका भी बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे। इससे पहले मैं अपना आपको परिचय दे देता हूँ। मैं doctor Mahendra Khardia, assistant professor A B S T, department of commerce, government Lohia college, Churu. तो मित्रों, आज हम बात करेंगे नई आयकर व्यवस्था वित्तीय वर्ष 2020-21। जब बजट, आम बजट प्रस्तुत किया गया था तो जो वेतन भोगी कर्मचारी थे उन्होंने बहुत आस लगाई थी कि टैक्स की जो रेट्स हैं उसमें कुछ बदलाव किया जाए, क्योंकि टैक्स की जो रेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा लगाई गई थी पहले, उसमें परिवर्तन वो चाह रहे थे। और हमारे देश के वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण जी ने जो बजट प्रस्तुत किया था उसमें एक नई आयकर व्यवस्था प्रस्तावित की है। आज हम उसके बारे में आपको बताएंगे कि नई आयकर व्यवस्था क्या है और उसमें टैक्स की जो रेट्स हैं उसमें क्या परिवर्तन किया गया है और छूट जो पहले दी जा रही थी उसमें क्या परिवर्तन हुआ है। इन सब बातों पर हम विस्तार से आपसे बातचीत करेंगे। तो बातचीत तभी सार्थक होगी जब आप इसे पूरा ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि बातचीत करने का महत्व तभी होता है जब आप इसको सुने और इसको अपने जीवन में अगर आपकी ज़रूरत पूरी होती है और आपकी बचत बढ़ती है, आपका टैक्स में फ़ायदा होता है, तभी ये वीडियो सार्थक होगा। तो शुरू करते हैं नई आयकर व्यवस्था वित्तीय वर्ष 2020-21। भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने एक फरवरी 2020 को यूनियन बजट, आम बजट 2020 प्रस्तुत करते हुए नई इनकम टैक्स स्लैब्स प्रस्तुत किया, जिसमें नियमित व्यक्तियों, सीनियर सिटीजन्स व हिंदू अविभाजित परिवारों के लिए नई टैक्स व्यवस्था की शुरुआत की गई, जिसमें वे कम लोअर इनकम टैक्स रेट्स पर टैक्स का भुगतान कर सकते हैं। उन्होंने टैक्स की जो रेट्स हैं उनको चेंज कर दिया है, बहुत कम कर दिया है और उन दरों पर ये हमारे नियमित व्यक्ति, वरिष्ठ नागरिक और हिंदू अविभाजित परिवार है, वो इसका कम दरों पर भुगतान करके आयकर की बचत कर सकते हैं। तो इसका विश्लेषण करें कि पुरानी और नई जो आयकर व्यवस्था है उसमें क्या परिवर्तन हुआ है। तो आप ये टेबल देखिए, इसमें आपको साफ नज़र आ जाएगा कि क्या परिवर्तन हुआ है। इसको देखते ही आपको पता चलेगा कि अब क्या परिवर्तन हुआ है कि ये आपकी इनकम टैक्स स्लैब्स हैं, ये आपकी न्यू रेट्स हैं और ये आपकी अर्लियर रेट जो पुरानी रेट चल रही थी वो है। तो जीरो से दो लाख पचास हज़ार रुपये तक की जो इनकम है उस पर पहले भी छूट थी और अब भी उस पर छूट है। दो लाख पचास हज़ार से पाँच लाख तक की इनकम में पहले भी पाँच लाख, पाँच परसेंट की रेट से टैक्स लगता था और अब भी पाँच परसेंट की रेट से ही टैक्स लगेगा। लेकिन जो चेंज है वो ये है कि पाँच लाख से साढ़े सात लाख रुपए तक पहले जो रेट्स थी बीस प्रतिशत थी और अब कितनी कर दी है दस प्रतिशत, उसको घटाकर दस कर दिया गया है। साढ़े सात से दस लाख रुपए तक की जो रेट्स है आपकी अगर आय है तो आपको अब पंद्रह प्रतिशत की दर से टैक्स चुकाना होगा, जो पहले आपको बीस प्रतिशत की रेट से चुकाना होता था। और दस लाख से साढ़े बारह लाख तक की इनकम वाले वेतनभोगी या जो कर्मचारी हैं उनको दस तीस की स्थान पर बीस प्रतिशत की रेट से ही टैक्स चुकाना होगा। और साढ़े बारह से पंद्रह लाख तक पच्चीस प्रतिशत, जो पहले तीस प्रतिशत। तो ये रेट आपको सिमिलर लग रही है, लेकिन यहाँ पर उन्होंने परिवर्तन कर दिया है। और पंद्रह लाख से पंद्रह लाख या पंद्रह लाख से ज़्यादा है तो उसमें कोई चेंज आपको नहीं मिलेगा। तीस परसेंट की रेट से ही आपको इस पर टैक्स चुकाना होगा। इसमें अगर आपकी इनकम पाँच लाख से कम और पंद्रह लाख से ज़्यादा है तो कोई परिवर्तन इसमें नहीं मिलेगा, सेम रेट से ही आपको टैक्स चुकाना होगा। टैक्स की कैलकुलेशन करें इससे पहले हम देखते हैं कि रेट्स में क्या परिवर्तन, नई जो आयकर व्यवस्था है उसमें क्या किया है सीनियर सिटीजन्स और जो नियमित व्यक्ति है उनके लिए। इस बजट में इनकम टैक्स की दरों में बड़ा बदलाव हुआ है। मध्यम वर्ग को बड़ी राहत दी गई। हालाँकि ध्यान ये रखना होगा कि आयकर की नई दरों का फायदा आपको तभी मिलेगा जब आप किसी तरह के जो डिडक्शन और टैक्स छूट का फायदा नहीं लेंगे। जो करदाता डिडक्शन और टैक्स छूट का लाभ चाहते हैं वह टैक्स की पुरानी व्यवस्था में बने रह सकते हैं। तो जानते हैं कि टैक्स की दरों में क्या बदलाव हुआ है, ये देखिए, ये है आपकी नई जो रेट्स हैं उनका।
साठ साल से कम के लिए और साठ साल से ज़्यादा के लिए। ये आपकी टेबल है, ये आपकी इसके साथ साथ रेट्स हैं। तो आप जैसे जैसे चलते हैं वैसे वैसे रेट्स का विश्लेषण करते हैं। ढाई लाख रुपए तक की इनकम और सीनियर सिटीजन्स के लिए तीन लाख तक टैक्स की जो रेट्स है वो आपकी नील है। ढाई लाख से पाँच लाख रुपए तक और यहाँ तीन से पाँच लाख रुपए तक की रेट पर पाँच प्रतिशत की रेट से टैक्स लगता था, जो कि पहले कितना था, पहले भी ये कितना था, पाँच परसेंट ही था। लेकिन अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपए तक है तो आपको एटी सेवन ए के तहत छूट मिल जाएगी और आपको कोई टैक्स इस पर नहीं चुकाना होगा। पाँच लाख से साढ़े सात लाख रुपए तक आपको टैक्स की जो रेट्स है वो दस प्रतिशत कर दी गई है। और साढ़े सात से दस लाख रुपए तक की जो आय है उस पर पंद्रह प्रतिशत और दस लाख से साढ़े बारह लाख रुपए तक की जो रेट्स है वो बीस प्रतिशत और साढ़े बारह से पंद्रह लाख रुपए तक की इनकम पर आपको पच्चीस परसेंट की दर से टैक्स चुकाना होगा। और पंद्रह लाख रुपए और पंद्रह लाख से ज़्यादा आपकी आय है तो आपको पहले की तरह तीस परसेंट की रेट से ही टैक्स आपको चुकाना होगा। तो ये परिवर्तन किया गया है। जो रेट्स है ये रेट्स आपको चेंज मिलेगी जो नई आयकर व्यवस्था में प्रस्तावित की गई हैं। इसमें देखिए कि ढाई लाख तक मैंने जैसे बताया कि कोई टैक्स नहीं लगेगा, जो पहले भी छूट थी इसमें कोई बदलाव आपको नहीं देखने को मिलेगा। ढाई लाख से पाँच लाख तक की जो आय है पहले पाँच प्रतिशत लगता था और अभी पाँच प्रतिशत लगेगा, लेकिन पाँच लाख से ज़्यादा आय वालों को बड़ी राहत है। अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपए से साढ़े सात लाख रुपए है तो दस प्रतिशत की छूट है वो आपको मिल जाएगी। और साढ़े सात से दस लाख तक पर पंद्रह प्रतिशत, इसमें आपको पाँच प्रतिशत की छूट मिल जाएगी। और दस लाख से साढ़े बारह लाख रुपए तक आपको बीस प्रतिशत ही टैक्स चुकाना है, जो पहले तीस प्रतिशत था। और साढ़े बारह से पंद्रह लाख रुपए तक की आय पर पच्चीस प्रतिशत टैक्स लगेगा, जो पहले तीस परसेंट था। और पंद्रह लाख से ज़्यादा वालों को पहले भी तीस प्रतिशत टैक्स चुकाना पड़ता था और अब भी इसको उनको तीस परसेंट की रेट से ही टैक्स आपको चुकाना होगा। स्लैब्स और टैक्स रेट्स को लेकर अपने बजट भाषण में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने एक नया प्रस्ताव रखा था और प्रस्तावित इनकम टैक्स स्लैब के बारे में आपको जानकारी दे दी गई है। लेकिन इससे पहले जान लीजिए कि नई टैक्स का लाभ उठाने के लिए आपको आयकर में सत्तर तरह की छूटों और कटौतियों से समझौता करना होगा। इस लाइन को आप बहुत ध्यान से पढ़ें।
कितनी छूटें का फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा अगर आप नई व्यवस्था बनाते हैं सत्तर तरह की, जिसमें छूट आपकी कौन कौन सी शामिल है? धारा eighty C, eighty D, eighty T double T A और eighty T, eighty double T B की छूट भी इसमें शामिल है। ये छूट आपको नहीं मिलेगी अगर आप नई आयकर व्यवस्था को अपनाते हैं तो। हालाँकि कुछ ऐसी छूटें हैं जिनमें कोई बदलाव नहीं किया गया है, आप इनका लाभ उठा सकते हैं। तो आप अपनी इनकम पर टैक्स का कैलकुलेशन करें, इससे पहले ध्यान से ध्यान रखिए और आकलन कीजिए कि आपको पहले वाले टैक्स स्लैब में ज़्यादा फायदा होने वाला है या नई टैक्स स्लैब में आपको ज़्यादा फायदा होने वाला है। हालाँकि प्रस्तावित नया टैक्स अगले वित्तीय वर्ष में वैकल्पिक व्यवस्था के तहत लागू किया गया है। आप पुरानी व्यवस्था में बने रह सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि नई व्यवस्था आपको सूट करती है तो नई व्यवस्था से भी आप टैक्स चुका सकते हैं। नई आयकर व्यवस्था में जो छूट जारी रहेंगी उसके बारे में बता दें कि नियोक्ता से प्राप्त ग्रेच्युटी, अगर आपको नियोक्ता से कोई ग्रेच्युटी की राशि प्राप्त हो रही है तो उस पर आपको छूट जारी रहेगी और ग्रेच्युटी का भुगतान नियोक्ता द्वारा कर्मचारी को किया जाता है। और अगर कोई कर्मचारी लगातार पाँच वर्ष कार्य कर, करने के करता है तो उसके बाद वह ग्रेच्युटी ग्रेच्युटी प्राप्त करने का अधिकारी हो जाता है। जीवन बीमा की पूर्णता पर मिलने वाली राशि की छूट, इसको पूरा समझना है कि कर व्यवस्था में जीवन बीमा प्रीमियम की राशि की छूट जो धारा 80 सी में आती है उस पर आपको छूट नहीं मिलेगी, परंतु अगर आपकी पॉलिसी पूरी हो जाती है और उस पर आप अगर आपको कोई राशि मिलती है तो उसको धारा दस दस डी के तहत आपको छूट जरूर नई व्यवस्था में मिलेगी। ईपीएफ और एनपीएस में नियोक्ता का अंशदान, अगर कर्मचारी भविष्य निधि कोष और नेशनल पेंशन स्कीम एनपीएस में नियोक्ता द्वारा कोई अंशदान किया जाता है तो उसकी छूट आपको नई आयकर व्यवस्था में मिलेगी। ईपीएफ, एनपीएस, सुपरएनुएशन फंड में अधिकतम जो सीमा है वह साढ़े सात लाख रुपए तक की है, इससे ज़्यादा की छूट आपको नहीं मिलेगी। और नेशनल पेंशन स्कीम की मैच्योरिटी पर मिलने वाली राशि की छूट है वो साठ प्रतिशत तक की है, इससे ज़्यादा पर आपको छूट इस पर नहीं मिलेगी। साठ प्रतिशत अगर आपको राशि मिलती है नई पेंशन स्कीम में जब मैच्योरिटी हो जाती है तब तो उस पर छूट जारी रहेगी। पीपीएफ के ब्याज और मैच्योरिटी पर मिलने वाली राशि की पर छूट, पीपीएफ के ब्याज और जो छूट है पीएफ के ब्याज और मैच्योरिटी पर अगर आपको राशि मिलती है तो उससे आपको आयकर पर, आयकर में इसकी छूट आपको मिलेगी। सुकन्या समृद्धि जमा योजना के ब्याज और मैच्योरिटी पर भी अगर आपको कोई राशि मिलती है तो उसको, उस पर भी नई आयकर व्यवस्था में सुकन्या समृद्धि जमा योजना पर ब्याज और मैच्योरिटी पर मिलने वाली राशि पर आयकर में छूट जारी रहेगी, परंतु एटीसी विनियोग पर मिलने वाली छूट आपको नहीं मिलेगी। इसको साथ साथ समझना भी जरूरी है। नियोक्ता से मिलने वाला उपहार की राशि, अगर नई आयकर व्यवस्था में नियोक्ता द्वारा कर्मचारी को दिए जाने वाला उपहार की जो राशि पाँच लाख पाँच हज़ार रुपये तक टैक्स के दायरे से बाहर है, इस पर आपको कोई टैक्स नहीं चुकाना होगा। वरिष्ठ नागरिक नागरिकों को मिलने वाले ब्याज पर छूट। वरिष्ठ नागरिक अगर post office, bank, cooperative bank, fixed deposit आदि में जमा करते हैं और उस पर जमा राशि पर कोई ब्याज आपको मिलता है तो नई आयकर जो व्यवस्था है उसमें आपको छूट जारी रहेगी। ईपीएफ पर मिलने वाले ब्याज पर छूट। ईपीएफ पर मिलने वाले ब्याज पर आयकर की जो नई व्यवस्था है उसमें 9.5 प्रतिशत की दर से छूट जारी रहेगी। इससे ज़्यादा आपका टैक्सेबल होगा जो पहले भी था। नई आयकर व्यवस्था में जो टैक्स स्लैब है ईपीएफ पर मिलने वाले ब्याज की छूट टैक्स के दायरे में नहीं आएगी, टैक्स उस पर आपको नहीं चुकाना होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो आपको नोट करनी चाहिए। और जो आ, कर छूट और कटौती में जो परिवर्तन किया गया है वो देखिए, जो मैं बता रहा हूँ, ये अगर आप नई आयकर व्यवस्था अपनाते हैं तो ये छूट आपको नहीं मिलेगी। जैसे धारा एटी सी में निवेश की, इन्वेस्टमेंट की, मकान किराया भत्ते की, आवास ऋण पर ब्याज की, मेडिकल बीमा प्रीमियम की, यात्रा भत्ते की छूट, स्टैंडर्ड डिडक्शन की, बचत बैंक ब्याज, शिक्षा ऋण पर ब्याज आदि की छूट आपको इस नई आयकर व्यवस्था में नहीं मिलेगी। परंतु ये छूट आपको मिलती रहेगी किराए में मानक कटौती से होने वाली आय, जीवन बीमा, कृषि आय, छंटनी का मुआवजा, वीआरएस की कार्रवाई पर मिलने वाली नकदी की राशि, इन सब पर छूट आपकी पहले से जारी रहेगी। ग्रेजुएटी की छूट भी आपको जारी रहेगी। नई कर व्यवस्था के अनुसार आपको आयकर अधिनियम के विभिन्न वर्गों के तहत एटीसी से से लेके सौ से ज़्यादा कर छूट का त्याग करने की आवश्यकता है। परंतु ध्यान ये रखना है कि केंद्रीय बजट 2020 में प्रस्तावित स्लैब पूरी तरह से वैकल्पिक है और ये पुराने कर स्लैब या नए का चयन करने के लिए करदाता पर निर्भर करता है कि वो किए गए परिवर्तनों पर एक राय बनाने के लिए आपको अपने कर की गणना सावधानीपूर्ण करने की आवश्यकता है और देखना है कि आपको अधिक बचत करने में कौन सी व्यवस्था से छूट मिलती है। आयकर व्यवस्था पूरी तरह से वैकल्पिक है। करदाता चाहे तो छूट के साथ, कटौती के साथ पुरानी व्यवस्था में रह सकते हैं, परंतु ध्यान ये रहे कि एक बार नई कर व्यवस्था को चुनने के बाद व्यवस्था आगामी वर्षों में भी लागू रहेगी। नई कर व्यवस्था में कुछ कटौतियों को हटाने का प्रस्ताव किया गया था, जिसमें अभी बताया था मैंने, आवास भत्ते की छूट, मानक कटौती की छूट, आयकर अधिनियम की धारा अस्सी के तहत बीमा प्रीमियम, भविष्य निधि, कई पेंशन योजना में अंशदान आदि छूटें शामिल हैं। Thanks, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं चाहूँगा कि आप ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इसका लाभ और जो टैक्स चुकाने वाले करदाता हैं उनको मिले और वो अपना टैक्स का नियोजन आसानी से कर सके। Thank you, thank you very much.